Hello students, D two Elec Tree में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे जो कि रिलेटेड रहेगा find out the specific resistance. मतलब कोई एक कंडक्टर है उसका हमें स्पेसिफिक रेजिस्टेंस निकालना है। तो वही हम देखेंगे कि किसी भी कंडक्टर का अगर स्पेसिफिक रेजिस्टेंस निकालना है तो उसके लिए कौन सी स्टेप या कौन सी मेथड हमें यूज़ करना है। तो जैसे यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है कि एक तार 30 मीटर लंबा है। सबसे पहले हम डाटा अच्छे से पढ़ लेंगे। क्वेश्चन बोल रहा है कि एक तार 30 मीटर लंबा है, मतलब उसकी लेंथ 30 मीटर है और उसका क्षेत्रफल, क्षेत्रफल यानी एरिया, उसका क्षेत्रफल 0.6 वर्ग एम एम है, मतलब उसका जो एरिया है वो 0.6 एम एम स्क्वायर है तथा उसका रेजिस्टेंस 20 ओम का है। तो हमें स्पेसिफिक रेजिस्टेंस निकालना है। तो अब हम इसको किस तरह से सॉल्व करेंगे तो वो देखते हैं। तो सबसे पहले हम ये जो क्वेश्चन बोल रहा है तो उसका डाटा लिख लेंगे। जैसे इसकी लंबाई है तो लंबाई कितनी है 30 मीटर, तो यहाँ पे एल मतलब लेंथ, लेंथ बराबर हो जाएगी 30 मीटर, लेंथ बराबर हो गई 30 मीटर। अब उसका क्षेत्रफल मतलब एरिया, उसका एरिया दिया गया है 0.6 एम एम स्क्वायर, मतलब यहाँ पे मीटर में इसका यूनिट था, यहाँ पे एम एम में है। और उसके बाद में बोल रहा है कि इसका रेजिस्टेंस 20 ओम का है, मतलब आर से हम डिनोट करते हैं रेजिस्टेंस को, और इसका यूनिट जो है वो आता है 20 ओम। तो हमें पता लगाना है कि स्पेसिफिक रेजिस्टेंस क्या है। तो ये स्पेसिफिक रेजिस्टेंस का सिंबल है, तो हमें यही पता लगाना है कि उस वायर का स्पेसिफिक रेजिस्टेंस कितना रहेगा। तो जैसे हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जैसे लेंथ मीटर में दिया गया है, एरिया एम एम स्क्वायर में दिया गया है, तो कोई भी कैलकुलेशन करते समय जो भी इसके यूनिट है वो सेम करना होता है। तो हम सबसे पहले जो 30 मीटर है इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। उसके बाद में जो 0.6 एम एम स्क्वायर है इसको भी हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस है इसका फार्मूला क्या हो जाएगा। उसके बाद में हम कैलकुलेशन करना स्टार्ट करेंगे। जैसे रेजिस्टेंस होता है हमारा, रहता है specific resistance length divided by area. तो ये जो यहाँ पे दिखाई गया है ये है स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, तो यही हमें निकालना है। तो हमारे पास रेजिस्टेंस का जो प्रॉपर फार्मूला होता है वो होता है specific resistance into length, specific resistance into length divided by area. तो अब हमें ये स्पेसिफिक रेजिस्टेंस निकालना है तो उसको हम किस तरह से निकालेंगे? तो ये जो एरिया है ये रेजिस्टेंस के गुना में चला जाएगा, तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं resistance into area equal to specific resistance into length. तो अब हमें और ये स्पेसिफिक रेजिस्टेंस निकालना है तो हम इसको किस तरह से लिख सकते हैं? ये स्पेसिफिक रेजिस्टेंस हम यहीं पे रखेंगे, इक्वल टू का साइन भी वैसे ही रखेंगे। अब ये लेंथ, लेंथ ये इक्वल टू के इधर चला जाएगा यहाँ पे, तो कैसा हो जाएगा, आर ए हम एज it is रखेंगे और लेंथ इसके डिवाइड में चले जाएगा, मतलब ये हो गया हमारा। तो यहाँ से हमें ये पता चलता है कि जो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस का सिंबल है हम उसको एक बार और अच्छे से लिख लेते हैं कि स्पेसिफिक। तो हमें यहाँ पे फाइनली जो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस का जो फार्मूला होगा वो हो जाएगा स्पेसिफिक रेजिस्टेंस बराबर resistance into area divided by length, और इसका यूनिट जो है वो हो जाएगा ओहम पर सेंटीमीटर क्यूब, ये इसका यूनिट हो जाएगा। तो अब हम इसका कैलकुलेशन करना स्टार्ट करते हैं। जैसे हमने यहाँ पे देखा था कि ये जो लेंथ है ये मीटर में गिवन है, जो लेंथ है वो मीटर में गिवन है और एरिया एम एम स्क्वायर में गिवन है। तो हमें इन दोनों के यूनिट जो है वो सेम करना है। तो सेम करना है तो हम किस तरह से करेंगे तो वो भी देख लेते हैं। जैसे हमारे पास एक एम एम होगा, उसके बाद में सेंटीमीटर होगा, ये एक ट्रिक है जो कि हमें याद रखना है। उसके बाद में मीटर और ये किलोमीटर। अब अगर हमें एम एम का सेंटीमीटर में करना है, सेंटीमीटर का एम एम में करना, मीटर में करना है और मीटर का किलोमीटर में करना है, तो उसको किस तरह से कन्वर्ट करेंगे। जैसे अब एम एम है तो एम एम का सेंटीमीटर में करना है तो उसके लिए हमें करना पड़ेगा डिवाइडेड बाय टेन, मतलब उसको डिवाइड करना पड़ेगा। अब सेंटीमीटर का कन्वर्ट करना है हमें मीटर में, तो हम क्या करेंगे, डिवाइडेड बाय हंड्रेड, और मीटर का कन्वर्ट करना है किलोमीटर में तो उस समय हम करेंगे divided by thousand, divided by एक हज़ार।
अब उसी तरह से किलोमीटर का कन्वर्ट करना है मीटर में तो हमें करना पड़ेगा इंटू थाउजेंड। बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाएगा, ये याद रखना ज़रूरी है। उसके बाद में मीटर का कन्वर्ट करना है सेंटीमीटर में तो उस समय हम इंटू करेंगे हंड्रेड से। और सेंटीमीटर का कन्वर्ट करना है मीटर में तो हमें करना पड़ेगा इंटू टेन। इस तरह से एक बार और हम देखते हैं कि मीटर का कन्वर्ट करना है सेंटीमीटर में इस तरह से तो हमें करना करना पड़ेगा डिवाइडेड बाय टेन। किसको डिवाइडेड बाय टेन करेंगे? जैसे एम एम होगा तो एम एम को अगर हम डिवाइडेड बाय टेन करते हैं तो उसकी वैल्यू आ जाएगी सेंटीमीटर। उसी तरह से सेंटीमीटर की वैल्यू गिवन है और उसको हम डिवाइडेड बाय हंड्रेड करते हैं तो उसकी वैल्यू आ जाएगी मीटर। और मीटर की वैल्यू गिवन है और उसको हम डिवाइडेड बाय थाउजेंड करते हैं तो उसकी वैल्यू आ जाएगी किलोमीटर। तो इस तरह से हमें कन्वर्शन करना है। अब किलोमीटर का मीटर में कन्वर्ट करना है तो इंटू हंड्रेड। अब मीटर की वैल्यू को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है तो मीटर की वैल्यू को इंटू करना पड़ेगा हंड्रेड से। और सेंटीमीटर की वैल्यू को कन्वर्ट करना है एम एम में तो हमें सेंटीमीटर की वैल्यू को इंटू करना पड़ेगा टेन से। तो अब हम नेक्स्ट कैलकुलेशन देखते हैं। जैसे कि हमारे पास लेंथ था तीस मीटर, अब हमें सभी कैलकुलेशन कन्वर्ट करना है सेंटीमीटर में। तो हमने क्या देखा था कि जो भी मीटर का कन्वर्ट अगर सेंटीमीटर में करना है, जैसे हम यहाँ पे देखते हैं मीटर, एम एम, सेंटीमीटर और मीटर, इस तरह से लिखा था। अब मीटर का कन्वर्ट करना है हमें सेंटीमीटर में, तो हम क्या करेंगे इंटू हंड्रेड, क्योंकि यहाँ पे किलोमीटर था पहले, किलोमीटर का कन्वर्ट अगर हम मीटर में करते हैं तो इंटू थाउजेंड, लेकिन हमें मीटर का कन्वर्ट करना है सेंटीमीटर में, तो हम करेंगे मीटर की वैल्यू को इंटू करेंगे हंड्रेड से। सभी वैल्यू हमें करना है सेंटीमीटर में, तो मीटर के वैल्यू को सेंटीमीटर में करना है तो तीस इंटू हंड्रेड हो जाएंगे, तीस इंटू हो जाएंगे हंड्रेड, तो ये वैल्यू आ जाएगी तीन हज़ार सेंटीमीटर। मतलब हमने लेंथ की वैल्यू को जो मीटर में गिवन थी उसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लिया। अब नेक्स्ट करना है हमें एरिया। अब एरिया की वैल्यू यहाँ पे कितनी दी, जीरो पॉइंट सिक्स, तो जीरो पॉइंट सिक्स ये जो है एम एम में दिया गया है, मीटर स्क्वायर में दिया है, इसको भी सेंटीमीटर में करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, मीटर के वैल्यू को अगर सेंटीमीटर में करना है तो डिवाइडेड बाय टेन, तो जीरो पॉइंट सिक्स डिवाइडेड बाय हो जाएगा टेन। इसी को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, सिक्स डिवाइडेड बाय हंड्रेड। मतलब मीटर की एरिया की वैल्यू हमारे पास गिवन थी zero point six M M square. अब एम एम स्क्वायर को हमें कन्वर्ट करना था सेंटीमीटर में, तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना था तो इसके लिए हमें डिवाइड करना पड़ेगा टेन से। तो इसी को वैल्यू हम सेम इस तरह से लिख सकते हैं। तो लेंथ की वैल्यू हमारे पास आ गई तीन हज़ार सेंटीमीटर और एरिया की वैल्यू आ जाए, एरिया की वैल्यू आ गई six divided by hundred centimetre. ये दो वैल्यू हमें मिल गई तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं। जैसे लेंथ, लेंथ की वैल्यू हमारे पास मिली थी हमें कन्वर्ट करने के बाद तीन हज़ार सेंटीमीटर और एरिया की वैल्यू जो है वो मिली थी six divided by hundred centimetre. अब एरिया रेजिस्टेंस था तो रेजिस्टेंस की वैल्यू ओहम में थी तो वो एज इट इज़ हम लिख लेंगे। अब कैलकुलेशन करना है, जैसे स्पेसिफिक रेजिस्टेंस के लिए हमारे पास फार्मूला था resistance into area divided by length, ये फार्मूला था। अब इसी फार्मूले में रेजिस्टेंस की जगह रेजिस्टेंस की वैल्यू रखेंगे, एरिया की जगह एरिया की और लेंथ की जगह लेंथ की वैल्यू लिखेंगे और इसको कैलकुलेट करेंगे। तो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस बराबर रेजिस्टेंस की वैल्यू थी 20, एरिया की वैल्यू थी 6 डिवाइडेड बाय 100 और लेंथ की वैल्यू, अब हम इसको होल डिवाइड कर देते हैं, लेंथ की वैल्यू थी हमारे पास तीन हज़ार, तो इसको अगर हम सॉल्व करें तो इसकी वैल्यू आ जाएगी स्पेसिफिक रेजिस्टेंस बराबर four into ten minus four ohm पर। तो ये हमारा फाइनल आंसर हो गया। जब हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो इसको कैलकुलेट करने के बाद जो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस थी उसको स्पेसिफिक रेजिस्टेंस की वैल्यू ये आ गई four into ten raise to the power minus four और ये इसका यूनिट। स्पेसिफिक रेजिस्टेंस की जो वैल्यू है वो आ जाएगी four into ten raise to the power minus four ohm पर सेंटीमीटर क्यूब। ये इसका फाइनल आंसर हो जाएगा।